हेलो स्टूडेंट्स, मैं आनंद सर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel sci fi study में। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग भिन्न का भाग करना बहुत ही आसान तरीके से सीखने वाले हैं। यहाँ पे चार अलग अलग प्रकार के प्रश्न स्टूडेंट्स हमने लिया हुआ है और प्रत्येक प्रश्न में आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा, इसलिए स्टूडेंट्स वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो को स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। प्रश्न नंबर एक है बारह बटे में चौदह भाग का चिन्ह आठ बटे में पंद्रह, यानी आपको ट्वेल्व डिवाइड बाई फोर्टीन में भाग देना है आपको एट डिवाइड बाई फिफ्टीन से। तो देखिए इसको कैसे हल करेंगे, एक एक स्टेप को स्टूडेंट्स ध्यान से समझिएगा, कहीं पे भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। सबसे पहले यहाँ पे जो भिन्न दी गई है, ऊपर वाले को हम लोग अंश, नीचे वाले को हर कहते हैं, यानी इंग्लिश में ऊपर वाले को न्यूमरेटर, नीचे वाले को डिनोमिनेटर कहते हैं। अब यहाँ पे पहली जो भिन्न है उसको हम लोग वैसे ही लिखते हैं, यानी बारह बटे में चौदह है तो बारह बटे में चौदह लिखेंगे। अब यहाँ पे जो भाग का चिन्ह है उस चिन्ह को गुणा में बदल देते हैं, ठीक है। और जब गुणा में बदलते हैं तो उसके बाद जो संख्या लिखी गई रहती है, जो भिन्न लिखी गई है, उसका उल्टा कर देते हैं। उल्टा यानी व्युत्क्रम, जो हर में है वह अंश में चला जाता है, जो अंश में है वह हर में चला जाता है। यानी आठ बटे पंद्रह है तो यह आपका पंद्रह बटे आठ हो जाएगा, ठीक है। यानी जो लिखा हुआ है उसका उल्टा, यह आठ अंश में है तो हर में चला गया और पंद्रह हर में है तो अंश में चला गया, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि इस लाइन को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे स्टूडेंट्स। अब देखिए यहां से क्या करना है, यहां से जो संख्याएं कट होंगी उसको हम लोग कट कर देंगे। अब कट होने के लिए कंडीशन है कि एक अंश और हर ही आपस में कट होंगे। वह अंश हर ऐसे हो सकते हैं या ऐसे क्रॉस में भी हो सकते हैं। अगर कट होगा तो उसको कट कर लेंगे। तो यहाँ पे कट करते हैं तो यहाँ पे देखिए चार के पहाड़ा में आठ भी आता है, तो चार दूनी आठ और चार तिहाई बारह, ठीक है। कभी भी अंश अंश एक साथ नहीं कट हो सकता और हर हर एक साथ नहीं कट हो सकता स्टूडेंट्स। अब यहाँ पे अब कोई संख्याएं कट नहीं होने वाली हैं, तो अब अंश का अंश में गुणा और हर का हर में गुणा कर देंगे। तो पंद्रह का तीन में गुणा होगा तो पंद्रह तिया पैंतालीस हो जाएगा। पंद्रह का तीन में गुणा होगा तो पंद्रह तिया पैंतालीस, और यहाँ पे चौदह का दो में गुणा होगा तो चौदह दूनी अट्ठाईस, यानी पैंतालीस बटे अट्ठाईस यह आपका आंसर हो गया। उम्मीद करते हैं कि इस प्रश्न को आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। अगले प्रश्न को हल करते हैं। अगला प्रश्न है आपका पंद्रह भागे पांच बटे सात। अब देखिए इस प्रश्न को कैसे हल करेंगे, एक एक स्टेप को स्टूडेंट्स ध्यान से समझिएगा। अब यहां पे यहाँ पे पंद्रह सेम वही वर्क करना है जो पिछले क्वेश्चन में किया गया, जो भाग का चिन्ह है उसको गुणा में बदल लेंगे और गुणा में बदलेंगे तो उसके बाद जो संख्या दी गई है उसका उल्टा यानी व्युत्क्रम कर देंगे, यानी रेसिप्रोकल कर देंगे। जो संख्या हर में है वह अंश में चली जाएगी और जो अंश में है वह हर में चली जाएगी। ठीक है, व्युत्क्रम का मतलब यही होता है, या आप कह सकते हैं उल्टा किया गया है, यानी जो अंश में है वह हर में चला गया, जो हर में है वह अंश में चला गया। और यहाँ पे जब हम लोग व्युत्क्रम करते हैं तो जो भाग का चिन्ह है वह गुणा में बदल जाता है। ठीक है, उम्मीद करते हैं स्टूडेंट्स की इस लाइन को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए पांच हर में है और पंद्रह अंश में है तो कट कर देंगे, पांच एक कम पांच और पांच तिहाई पंद्रह। अब गुणा कर देंगे, यहाँ पे सात का तीन में गुणा होगा तो सात तिरी के इक्कीस, तो यहाँ पे हो जाएगा इक्कीस। ठीक है, यहाँ पे बटे में एक लिखें या न लिखें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि एक से अगर इक्कीस में भाग देंगे तो इक्कीस ही आएगा। तो यही स्टूडेंट्स आपका आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। अगले प्रश्न को हल करते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर तीन है, छह बटे में पांच भागे तीन। तो अब देखिए इस प्रश्न को कैसे हल करेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि यहां पे तो हर में कुछ भी नहीं है, तो देखिए क्या करेंगे। जब हर में कुछ भी नहीं होता है स्टूडेंट्स तो वहां पे वन होता है। ठीक है, जब हर में कुछ भी नहीं होता है तो वहां पे वन छुपा हुआ होता है। तो अब यहाँ पे वन हर में ऑलरेडी छुपा हुआ है, तो देखिए इसको कैसे हल करेंगे। देखिए छह बटे में पांच और यह जो भाग का चिन्ह है उसको गुणा में बदल देंगे और इसका क्या कर देंगे, उल्टा कर देंगे। अब उल्टा में बटे में कुछ नहीं है तो बटे में वन रहता है। अब इसको क्या कर देंगे, वन अंश में चला जाएगा और यहाँ पे जो थ्री अंश में है वह हर में चला जाएगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि इस लाइन को आप समझ गए होंगे स्टूडेंट्स। अब देखिए यहां से तीन से भाग दे देंगे तो तीन एक कम तीन और तीन दूनी छह, दो का एक में गुणा तो दो हो गया, बटे में पांच का एक में गुणा तो पांच हो गया, यानी दो बटे पांच यह आपका आंसर हो गया। ठीक है, उम्मीद करते हैं स्टूडेंट्स की प्रत्येक प्रश्न आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। प्रश्न नंबर चार को देखते हैं। प्रश्न नंबर चार है बारह सही एक बटे तीन भागे एक सौ अड़तालीस। यहाँ पे जितने भी प्रश्न हमने लिया हुआ है प्रत्येक प्रश्न आपका अलग अलग है, इसलिए स्टूडेंट्स वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा ताकि पूरी चीजें आपको अच्छी तरह समझ में आ सके।
तो अब यहाँ पे देखिए यह सही बटा में है, ठीक है, यानी यह मिश्रित भिन्न है, तो इसको सबसे पहले हम लोग साधारण भिन्न में यानी विषम भिन्न में इसको बदलेंगे। तो विषम भिन्न में बदलने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे जो संख्या हर में है उसका इसमें होता है गुणा, यानी तीन का बारह में गुणा करेंगे तो यह क्या हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। बारह गुणे तीन या चाहे तीन गुणे बारह, तो बारह तिहाई छत्तीस, और जितना आता है उसमें अंश को जोड़ लेते हैं। देखिए तीन का बारह में गुणा किए तो छत्तीस और एक सैंतीस, तो इसको हम लोग क्या लिख देंगे, सैंतीस, और बटे में क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, तीन। अब देखिए यहाँ पे जो भाग का चिन्ह है उसको गुणा में बदलना है। यहाँ पे बटे में कुछ नहीं है, मतलब वन होता है, जैसे पिछले क्वेश्चन में आपको हमने बताया है। तो इसका जब हम लोग उल्टा होगा तो एक अंश में चला जाएगा और 148 हर में चला जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि इस लाइन को आप समझ गए होंगे स्टूडेंट्स। अब देखिए यहां से क्या करना है, अब यहां से जो कटेगा उसको कट कर देंगे। तो देखिए सैंतीस से चार बार में 148 आ रहा है, तो यहाँ पे सैंतीस एक कम सैंतीस और सैंतीस चौक के 148 हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे चार। अब अंश में जो बचा उसका एक साथ गुणा और हर में जो बचा उसका एक साथ गुणा, तो एक का एक में गुणा हुआ तो एक हो गया, और तीन का चार में गुणा हुआ तो तीन चौक के बारह, ठीक है। यानी एक बटे बारह आपका आंसर हो गया। अगले प्रश्न को हल करते हैं और अगला या इस वीडियो का अंतिम प्रश्न स्टूडेंट्स, प्रश्न नंबर पांच है, तीन सही एक बटे पांच भागे दो सही एक बटे तीन। तो अब देखिए इस प्रश्न को कैसे हल करेंगे। यहाँ पे अब इसको सही बटा में दिया हुआ है, दोनों दोनों मिश्रित भिन्न में है, तो इसको विषम भिन्न में बदलेंगे। तो कैसे कन्वर्ट करेंगे, देखिए इसका इसमें गुणा होता है, जैसे यहाँ पे हमने बताया पांच का तीन में गुणा होगा तो पांच तिहाई पंद्रह, ठीक है, और जितना आता है उसमें अंश को जोड़ लेते हैं, तो पंद्रह में एक जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा सोलह और बटे में पांच, या जो भाग का चिन्ह है वह गुणा में बदल जाएगा। यहाँ पे भी वही काम करेंगे, तीन का दो में गुणा तो तीन दूनी छह और ऊपर एक है तो उसको जोड़ देंगे तो सात और बटे में तीन, ठीक है। यहाँ पे अभी हाँ, यहाँ पे हमने रेसिप्रोकल नहीं किया है, यानी उल्टा नहीं किया, अभी मिश्रित भिन्न से इसको कन्वर्ट किया, तो यहाँ पे जो चिन्ह लगाएंगे वह भाग का ही लगाएंगे। अब अगली लाइन में हम लोग यहाँ पे यह भाग का चिन्ह है, अगली लाइन में इसका उल्टा हम लोग करेंगे, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे उसका उल्टा करेंगे तो यह क्या हो जाएगा, सोलह बटे में पांच। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने केवल क्या किया है, जो मिश्रित भिन्न में है उसको विषम भिन्न में कन्वर्ट किया है। यहाँ पे गुणा का चिन्ह न होकर भाग का चिन्ह है, ठीक है, यहाँ पे भाग का चिन्ह है। अब देखिए यहाँ पे भाग के चिन्ह को हम लोग अब गुणा के चिन्ह में बदलेंगे इस भाग के चिन्ह को, तो यह गुणा में होगा और जो उसके बाद संख्या है उसका उल्टा हो जाएगा, यानी थ्री हर में है तो वह अंश में चला जाएगा और यहाँ पे सात अंश में है तो वह हर में चला जाएगा। उम्मीद करते हैं कि इस लाइन को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे स्टूडेंट्स, ठीक है। अब देखिए जो कटेगा उसको कट कर देंगे, अगर नहीं कटेगा तो उसका गुणा करके और आपस में लिख देंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे कोई भी संख्या आपस में कट होने वाली नहीं है, तो यहाँ से क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। अब गुणा करेंगे, देखिए क्या प्राप्त हो जाएगा, अंश का अंश में गुणा और हर का हर में गुणा। तो सोलह का तीन में गुणा होगा तो सोलह तिया अड़तालीस और पांच का सात में गुणा तो पांच सते पैंतीस, ठीक है, यानी अड़तालीस बटे पैंतीस। और कभी-कभी यह आपका आंसर जो होता है वह मिश्रित भिन्न में यानी इस टाइप से लिखा हुआ आता है। तो अगर सपोज आपको आंसर उस रूप में बदला हुआ हो तो देखिए कैसे बदलेंगे। अगर आंसर आपका कहीं सही बटा में दिया हुआ है कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो देखिए अड़तालीस में हम लोग पैंतीस से भाग दे देंगे, जो संख्या अंश में है उसमें भाग देंगे हर वाली संख्या से। तो यहाँ पे एक बार जाएगा और एक बार जाएगा, यहाँ पे माइनस कर लेंगे, आठ में से पांच गया तीन और यहाँ पे चार में से तीन गया एक। तो जितना बार जाता है, जितना बार भाग देने पे जाता है वह सही बटा में होता है। जो संख्या हर यहाँ पे शेषफल आती है वह अंश में चली जाती है और जो संख्या पहले से हर में है वह हर में ही रहती है। यानी एक सही तेरह बटे पैंतीस। यह स्टूडेंट्स अगर सही बटा में आपका आंसर दिया हुआ है तो यह हो जाएगा एक सही तेरह बटे पैंतीस, ठीक है। अगर इसको आप कन्वर्ट करेंगे इस टाइप से जैसे यहाँ पे हमने किया तो फिर यही चीज आएगा। देखिए पैंतीस से कम पैंतीस और तेरह ऐड करेंगे तो अड़तालीस बटे पैंतीस आ जाएगा। तो यह आपका आंसर हो जाएगा सही बटा में। तो उम्मीद करते हैं कि प्रत्येक प्रश्न आपको अच्छी तरह समझ में आया होगा। स्टूडेंट्स अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें और अपने दोस्तों तक अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करें ताकि ऐसे प्रश्नों को हल करने में उनकी हेल्प हो सके। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद स्टूडेंट्स। जय हिंद, जय भारत।